नमस्कार सुमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार Anju ji, thank you.
Sumit ji, gippy grewal Punjabi फिल्मों का हीरो है, प्रोड्यूसर है, सिंगर है। वैंकूवर में उसके घर पर गोलियां चल गई और लॉरेंस bishnoi गैंग ने जिम्मेदारी भी ले ली है।
अंजू जी देखिए, जो हीरोज होते हैं ना, उन्हें कई बार रियलिटी से भी फेस कराना पड़ता है देखने के लिए कितना बड़ा हीरो है। तो उसको गोले गाले मूवीज में चलाते हैं और बच- उग्रवादियों को कभी गैंगस्टर्स को मारते दे, हम देखते हैं मूवीज के अंदर। तो किसी ने सोचा कि भाई इनको टेस्ट किया जाए कितने बड़े हीरो है, और सुना है उसके गोलियां लगी है, उसके घर के पास गोलियां चलाई गई और वो बुरके में अंदर कंबल में बुरका डालने के बाद कंबल लो- लपेट के वो छुप के बैठा हुआ है। तो ये है एक्चुअल हीरोज का हाल। और आपको मालूम है इसकी हिस्ट्री जो है वो कैसी है। बड़े-बड़े फिल्म स्टार्स हैं, उनके साथ उठना बैठना है इसका। और अ, भाई बनाया हुआ है आजकल तो बहुत बड़े-बड़े लोगों का। और जो ये इसके साथ हुआ है ये होना भी चाहिए था। जो उग्रवादी को सपोर्ट करेगा उसे म्यूजिक तो एक बार तो फेस करना पड़ेगा। भी देखिए, सुक्का था, गीला कर दिया गया, ठीक है, निज्जर था, उसका पता नहीं कहाँ चला गया वो। और जो ये आपका पन्नू है, पन्नू भी आजकल बुरके में ही फिरता है, कहते हैं कि बाहर आता नहीं है कि कहीं गोली ना लग जाए। और अब तो ट्रूडो मल खुद लगा है उसको सेव करने के लिए, सी आई आई, सी आई ए लगी हुई है उसको बचाने के लिए।
हम्म।
और सी आई ए ने तो इसे भारत को भी बोल दिया कि भाई आप इसको टपकाने की कोशिश कर रहे हो, हमें मालूम है, लेकिन आप ऐसा काम मत करें।
हम्म।
आपको याद होगा भारत की सरकार पहले लो-, दु-, दुनि-, दुनिया में जाकर, स्पेशली यूनाइटेड नेशंस हो गया और जगह बोलते थे कि भाई देखिए पाकिस्तान को बोलिए कि हमारे ऊपर हमला ना करें। ये यूनाइटेड नेशंस में मनमोहन सिंह की लैंग्वेज है वहां पर कि देखिए प्लीज इनको बोलिए हमारे ऊपर हमला ना करें।
हम्म।
तो आपने छब्बीस ग्यारह कर लिए, बस इसके बाद मत करना। ये ऐसे प्लीड करते थे ये लोग, और आज वो हमसे प्लीड कर रहे हैं, सी आई ए, एफ बी आई और ट्रूडो मल खुद कि प्लीज हमारे जो यहाँ पर नागरिक हैं इनको आप मत मारिए।
हम्म।
इसको बोलते हैं one eighty degrees turn round.
हम्म।
Modi ji की एक वर्ड है जो हम कभी भूल नहीं सकते, मैं घुस के मारूंगा और उसी भाषा में जवाब दूंगा जो आपको समझ आती है। ये बात सारे जितने भी हैं कै-, CANADA में खालिस्तानी है वो भी समझ चुके हैं, और पाकिस्तान से तो हर रोज ही गुड न्यूज आती है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि पाकिस्तान से रोज गुड न्यूज आ रही है और सबके सब जितने भी CANADA में बैठे हुए हैं जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज में लगे रहते हैं वो सबके सब आजकल बुर्के में छिप गए हैं। लेकिन पन्नू के ऊपर तो nia ने अभी हाल ही में एफआईआर भी दर्ज की थी, इसलिए कि वो इंडियन एयरलाइंस के विमानों को उड़ाने की जो धमकियां दे रहा था, लेकिन उसके बाद सिट्टी पिट्टी गुम हो गई पन्नू की। ये कह रहा था कि मैंने तो ऐसा नहीं कहा था, मैंने तो ऐसी कोई धमकी नहीं दी थी। तो ये जो सफाई पन्नू की जुबान से आ रही है ये भी तो बहुत कुछ कह रही है।
देखिए पन्नू का तो पकौड़ा मैं बता लुधियाना में हमारे पन्नू पकौड़े वाला बड़ा मशहूर है। ये पन्नू का तो पकौड़ा बनने वाला है, उसको दिखता है कि इसका पकौड़ा तो बन गया, ये तो गए हो। अब जैसे जैसे स्कूल के बच्चे तो किसी की पेंसिल तोड़ दी, तो टीचर आती है तो कहती है भैया तूने पेंसिल तोड़ी है, कहता नहीं नहीं मम्मा मैंने नहीं तोड़ी, तो टीचर मैंने नहीं तोड़ी है, ये गलती से टूट गई, ये उसने तोड़ी है। वो वाला हाल था पन्नू का। भाई अभी तो सिर्फ एनआईए ने एक एफआईआर लॉन्च करी है, अभी हमने कोई कंप्लेंट नहीं दी ट्रूडो को कि भाई हम इसको पकड़ने वाले हैं, नथिंग।
हम्म। हम्म।
बड़े शांतिपूर्वक, क्योंकि देखिए मोदी जी वैसे भी बड़े शांति वाले लोग हैं और वैसे भी धार्मिक आदमी हैं, ये ऐसे काम नहीं करते। तो ये बड़े शांति से हमने एक एनआईए ने एफआईआर लॉन्च करी है, उसी में उसकी पैंट गीली हो गई है, क्योंकि उसको पता है कि अगर इन्होंने अनाउंस कर दिया है कि we are now going to be after him, क्योंकि अब ये हमारा नेशनल टेररिस्ट है एक तरह से, क्योंकि हमने एफआईआर लॉन्च कर दिया है, it is going to go to Interpol.
हम्म।
अब पूरे दुनिया की जो जितने भी लोग हैं, ये खुफिया एजेंसीज हैं, इनकी ड्यूटी बन जाएगी इसको पकड़ के हमें देना। ही ऑल्सो अंडरस्टैंड्स, तभी उसने सफाई दी है कि भाई आ, मैंने जो बोला था आपको कि इंडियन एयरलाइन का प्लेन मैं उड़ाने वाला हूं, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला था, मैंने तो सिर्फ अवॉइड करने के लिए बोला था कि आप इस प्लेन्स को अवॉइड करें।
हम्म।
अब क्यों बोला था ये समझ नहीं आई, क्योंकि Air India is not a government of India plane anymore और एयरलाइंस वो एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है।
हम्म।
भाई तुमने किसी और के लिए, के लिए क्यों नहीं बोला, वाई ओनली एयर इंडिया? तो ये हालत है अ, पन्नू द ग्रेट की कि भाई एक एफआईआर ने उसकी पैंट गिल्ली कर दी है, अभी तो हमने कार्रवाई एक कदम भी उठाया नहीं उसकी तरफ, और वो अपनी सफाइयां दे रहा है, क्योंकि उसको पता है कि अगर मैंने सफाई ना दी तो मेरा ही सफाया हो जाएगा।
और सुमित जी, 41 लोगों की जो लिस्ट हमने दी थी CANADA को, उस लिस्ट पर तो अभी तक कुछ हुआ नहीं। भारत ने तो कहा था ना इनको हमारे पास भेज दो या फिर आप कार्रवाई करो। उस लिस्ट में पन्नू का नाम तो नहीं था ना शायद, लेकिन अगर अब एनआईए एफआईआर दर्ज करती तो अपने आप उस लिस्ट में पन्नू का नाम भी आ गया।
देखिए लिस्ट तो हमने पाकिस्तान को भी दी थी, तो पाकिस्तान ने भी बड़ा देर कुछ किया नहीं, और उसके बाद हमने क्या किया, we have played the game so beautifully.
हम्म।
हमने इकोनॉमिकली उनको बिल्कुल ब्रेकअप कर दिया, उनका पूरे वर्ल्ड में आइसोलेट कर दिया, भीख मांगने के लिए मजबूर कर दिया, कटोरा लेके जाते हैं तो कटोरे में एक सिक्का भी मिलता नहीं है।
हम्म। हम्म।
मोदी जी की ये डिप्लोमेसी का काम है। और उसके बाद जो लिस्ट दी हुई है उनको, उनकी मजबूरी बन गई है उस लिस्ट को खत्म करना।
हम्म।
तो यही काम हमने ट्रूडो को दे दिया कि बेटा ये ले लिस्ट, ये तेरे बच्चे हैं, इनको तूने टिपकाना है।
अब वो दोबारा जल्दी से कर नहीं सकता because first of all he has the cards in his hands. अभी उसके कार्ड्स खत्म हुए नहीं है। डिप्लोमेटिकली आइसोलेट होता जा रहा है, इकोनॉमिकली अभी नहीं है, उसको भी वीक कर, करने में लगे हुए हैं। It will take time. Sir western power, लोगों के अंदर क्या है कि पेशेंस नहीं है। लोगों को लगता है यार जल्दी से होना चाहिए। भाई पाकिस्तान को घुटनों के नीचे मिट्टी में रौंदने के लिए हमें 3-4 साल लग गए, और जबकि अमेरिका की सपोर्ट, चाइना की सपोर्ट, सऊदी अरेबिया की सपोर्ट, यूएई की सपोर्ट, आप मुस्लिम वर्ल्ड की उम्मा की सपोर्ट, उसके बाद भी हमने उसे मिट्टी में रौंदा हुआ है। मिट्टी में उसका सर है, पैर मोदी जी का उसके सिर के ऊपर है, मुंह के ऊपर है, जैसे हम मूवीज में देखते हैं। वही सेम हाल पाकिस्तान का है। It has taken time. Canada का भी यही हाल होगा। सिर उसका ऑलरेडी मिट्टी में है, गंदा हो चुका है ट्रूडो का, पैर रखना बाकी है। But these things take time. भाई आप सोच के देखिए, वेस्टर्न पावर CANADA का हम बोले कि ते अपने डिप्लोमेट्स को उठा के ले जा, नहीं तो लात मार के बाहर भेजेंगे, और वीजे तुम्हारे सिटीजन्स के लिए हम बंद कर रहे हैं। ये हिम्मत चाहिए करने की। लेकिन लोगों के अंदर क्या पेशेंस नहीं है, उनको लगता है कि उसने आज किया है, आज ही हम जाकर अटैक कर दें CANADA को। ये ऐसे नहीं होता है। Everything takes time and Modi ji knows the perfect time and the perfect way.
और जैसे आप कह रहे हैं ना कि बड़े आराम से शांतिपूर्ण तरीके से pmmodi करते हैं, वो कहते हैं ना खिचड़ी को ठंडा करके ही खाते हैं। लोगों को तो लगता है ना ये एक्शन हुआ तुरंत रिएक्शन हो, लेकिन जो रिएक्शन वो करते हैं उसका फिर परमानेंट इलाज हो जाता है। अब पाकिस्तान को जिस तरह से अलग थलग कर दिया है वो भी है, और फिर एफएटीएफ का जो कनेक्शन है टेररिस्ट के साथ, जिसके चलते ब्लैक लिस्ट में, ग्रे लिस्ट में नाम चला जाता है सुमित जी, क्या आपको लगता है कि जैसे हम लगातार बातें करते रहे कि पाकिस्तान में बार-बार भारत के दुश्मन टपकाए जा रहे हैं, अज्ञात वीर ये काम कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि एफएटीएफ में अपनी पोजीशन को और साफ करने के लिए क्या खुद ब खुद भी ये काम कर सकती है पाकिस्तान की आईएसआई या आर्मी?
अंजू जी, मैंने आपके शो में एक दो बार पहले भी बात किया ही वाला कि पाकिस्तान की मजबूरी है कि एफएटीएफ को अपना क्लीन एक होता है रिपोर्ट कार्ड दिखाने की, बिकॉज वहां पर इनसे गारंटीज ली गई हैं कि आप ये सारे जो टेररिस्ट हैं इनको एक एक करके खत्म करोगे, वरना आपको पैसे नहीं मिलेंगे।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान मांग रहा है दस बिलियन डॉलर, उसको मिलते हैं सात सौ मिलियन डॉलर। भी ठीक है, तूने सात जो ये टिपकाए हैं लोग, इसके लिए सात सौ मिलियन डॉलर ये ले ले ले। और अब एक और नई लिस्ट दे दी कि भैया अब अगली लिस्ट शुरू कर, जितने जितने लोग टपकाई जाएगा उसी हिसाब से पैसे मिलेंगे। और एफएटीएफ में भारत की पकड़ बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और इसीलिए ये सारी कंडीशंस रखी जा रही हैं।
हम्म।
भाई अभी तो पाकिस्तान की शुरुआत है, CANADA को हमने ऑलरेडी एफएटीएफ के अंदर रिपोर्ट कर दिया है कि इसको एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में लेके जाया जाए, बिकॉज ये भी उग्रवादियों को वैसे ही आरक्षण दे रहा है जैसे कि पाकिस्तान देता है। अगर हमने पाकिस्तान को छोड़ा नहीं है, ये ट्रूडो मल भी छोड़ेगा नहीं।
और यही डिप्लोमेसी है, मैं बार बार बोलता हूँ, this is called win of a strong diplomacy of Modi ji. और ये मैं क्यों सफल देखता हूँ, क्योंकि एक तो रिलेशनशिप, इनके दुनिया में कोई ऐसा कंट्री नहीं है जो आपस में दुश्मन हो ले, लेकिन हमारे साथ दोस्ती है उनकी।
हुँ।
और यही डिप्लोमेसी होती है। And that is why the weight of our diplomacy is so strong कि अगर हमने CANADA को एफएटीएफ के अंदर धकेलने की कोशिश भी करी, हम सफल हो जाएंगे। टाइम लगता है इन चीज़ों को। कई लोग बोलेंगे कि सर आपने तो लास्ट मंथ का बोला था कि हम एफएटीएफ में लेके जा रहे हैं, अभी तक हुआ तो है नहीं।
हुँ।
और भाई डिप्लोमेसी में it takes time, but it will happen, it will happen unless and until Trudeau doesn't change his stance of supporting Khalistani terrorist.
बिल्कुल।
और उसे भी वो काम करना पड़ेगा जो पाकिस्तान की आईएसआई आज की डेट में कर रही है, unknown man eliminating known man.
हुँ। बिल्कुल, और जैसे आपने कहा ना कि ये भी बड़ी डिप्लोमेसी होती है कि आपने दबाव डलवाया एफएटीएफ के ज़रिए और पाकिस्तान वो काम करने को मजबूर हो गया जो भारत चाहता था, सालों से चाहता आ रहा था कि अपने यहाँ पनपने वाले आतंकवादियों को ख़त्म करे। तो ये तो मैं कह सकती हूँ कि अ, अजीत डोभाल साहब और हमारे विदेश मंत्री, उनका ये बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी रही है कि पाकिस्तान वो काम कर रहा है एफएटीएफ के प्रेशर में जो हम चाहते थे। इससे बड़ी कूटनीति तो शायद कोई और हो ही नहीं सकती। और इसीलिए शायद आईएसआई छाती नहीं पीट रही है।
देखिए
निज्जर के मरने पर ट्रूडो जैसे छाती पीट रहा था, इतनी सारे लोग टपक कर पहुंच गए हैं 72 हूरों के पास, लेकिन पाकिस्तान ने, वहां के मीडिया ने, आईएसआई ने, आर्मी ने एक बार भी ब्लेम भारत पर नहीं लगाया, भले वो रू रू रारा करके रोते रहे।
देखिए पहली बात यह है कि जो आप बोल रही है कि उन्होंने ब्लेम नहीं लगाया, ऑफिशियली नहीं लगाया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं लगाया है, लेकिन उनका जो सीक्रेट डॉक्यूमेंट बाहर निकला है उसके अंदर उन्होंने बोला है कि ये सारा काम रॉ जो है हमारी रा उन्होंने कराया है और हमारे जो एजेंट्स हैं वो यूएई और अफगानिस्तान में हमारे फुटप्रिंट्स हैं, वहां के लोकल लोगों को हमने एम्प्लॉय किया है और पाकिस्तान की जो फॉल्ट लाइंस हैं उसे हम एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहे हैं और उसी के कारण उन लोगों को यूज करके हम लोग ये काम करवा रहे हैं।
हुँ। हाँ। हुँ। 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 हुँ।
ये तो उनका एलिगेशन है जो उनके सीक्रेट डॉक्यूमेंट में बाहर निकला, लेकिन ऑफिशियली नहीं बोला है, कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है इसके ऊपर।
हुँ। लेकिन ऑफिशियली नहीं बोला है। हुँ।
लेकिन ये जो सीक्रेट की बात बोलते हो आप, मैं बोलता हूँ इसमें सीक्रेट कोई है ही नहीं, क्योंकि अजीत डोभाल जी ने 2013 में ही ओपन पब्लिक में खड़े होकर ये बात बोली थी कि if the political will is there, मैं आपको ये सारी सिचुएशन पाकिस्तान की एक झटके में ठीक करके दिखा सकता हूं।
हुँ।
उनके पास जो फॉल्ट लाइंस हैं, उनका जो मनी का फ्लो है वो मैं बंद करा दूंगा। कराया, करा दिया। Then he said कि भाई उनके फॉल्ट लाइंस हैं बलोचिस्तान, केपीके, कश्मीर जो उनके पास है, सिंध, ये सब जो है उनकी फॉल्ट लाइंस हैं, इन्हें एक्टिवेट करना है।
हुँ।
और एक्टिवेट करना कोई मुश्किल नहीं है। वो पैसे चाहिए उनको सब सबको। पाकिस्तान उनको हज़ार करोड़ रुपए देता है, हम 1800 करोड़ रुपए देते हैं। They will start working for us, it is very easy. और उसके बाद आपको टारगेट करना है एक ही चीज, वो है पाकिस्तान आर्मी के पर्सनल। अब आप देखिए पिछले 5-6 सालों में कौन मारा गया, क्या ऑर्डिनरी सिटीजन्स मारे जाते हैं या वहां पर पाकिस्तान की आर्मी और जो पुलिस के लोग हैं वो मारे जा रहे हैं।
हुँ।
अगर आप टारगेट देखेंगे तो हमेशा ही आर्मी और पुलिस के लोग होते हैं। That means Ajit Doval ji ने जो जो फॉर्मूला दिया था, जो कांग्रेस के टाइम पे दिया गया, उन्होंने कभी भी किया नहीं। मोदी जी ने देखा फॉर्मूला तो वर्केबल है, इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। और मोदी जी वैसे भी सुनने वाले लोग आदमी हैं, he listens to everybody and then whatever he feels is right he goes ahead with it. तो अजीत डोभाल जी का फॉर्मूला 2012-13 में दिया हुआ है, मोदी जी ने इंप्लीमेंट किया and the results are exactly the same as he told. तो इसलिए कई लोग बोलते हैं कि ये षड्यंत्र है, ये साजिश है।
हुँ।
और भाई साजिश जो होती है ना वो छुप के होती है, ये ओपनली डिक्लेयर्ड पॉलिसी है, this is what we are going to do and we are doing it proudly, we are saying.
हुँ।
So जो ये प्रेशर है, ये प्रेशर अभी बढ़ता जाएगा। पाकिस्तान को झेलना पड़ेगा, उसे वो काम करना पड़ेगा जो हम करवाना चाहते हैं उससे।
हुँ।
और ये पहले उग्रवादियों को यूज करता था हमारे खिलाफ और वो काम करवाता था वो जो करवाना चाहता था उग्रवादियों से, आज वही काम हम करवा रहे हैं।
और सुमित जी, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये सही है कि अब जो घुसपैठ है वो बहुत कम हुई है जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 हटने के बाद, लेकिन अभी भी चल रही है। अभी देखिए ना, 2 दिन पहले हमारे 5 जवान शहीद हो गए, हम आतंकवादी हमला वहां पर हुआ, तो अभी भी पाकिस्तान बाज नहीं आया है और इसीलिए भारत को और शिकंजा कसना पड़ेगा पाकिस्तान पर, और भी वहां पर ऐसे हालात पैदा करने पड़ेंगे कि घुटनों के बल आए, क्योंकि अभी भी कुत्ते की पूंछ सही नहीं हुई है। मतलब पाकिस्तान की पूंछ, मैं कुत्ता नहीं बोलना चाहती, वो मेरे बहुत अजीज है, मुझे बड़े पसंद है, पेट है मेरा भी। तो ये जो पाकिस्तान की पूंछ है ना, ये सीधी नहीं हुई है।
देखिए अंजू जी, पाकिस्तान नाम के कुत्ते से मुझे कोई अजीज नहीं है, ना कोई प्यार है, और मैं उसको वैसे ही देखता हूँ जैसे उनकी एक्चुअल हालत है। और चाइना के लिए भी, मैं चाइना में रहता हूँ, चाइना ने भी एक पेट डॉग रखा हुआ है, उसके ऊपर पाकिस्तान लिखा हुआ है, रस्सी उसने अपने हाथ में है और कॉलर उसके गले में बंधा हुआ है पाकिस्तान के, तो वो भी उसको वैसे ही यूज करता है जैसे कि इनकी औकात है।
हुँ। हुँ।
मोदी जी ने बड़ी कोशिश करी कि ये पूंछ को मैं सीधी कर दूं, लेकिन उनको पता लग गया कि ये पूंछ सीधी नहीं हो सकती। उन्होंने नवाज शरीफ का टाइम देख लिया, उन्होंने इमरान खान का देख लिया, उन्होंने अभी जो इनका आर्मी चीफ है पुराना बाजवा और अभी का भी, इन सबको देख लिया, ये पूंछ सीधी नहीं हो सकती। वो हमें कट लगाते हैं, हम भी उनको बराबर कट लगाते हैं।
हुँ।
और सर्जिकल स्ट्राइक में हमने देख लिया, क्या वो सीधे हो गए? नहीं, क्योंकि ये जो किताब पढ़ के आते हैं उसमें ये है ही, इनका मकसद ही एक है, जिहाद जिहाद जिहाद। उसका हल एक ही है जो मोदी जी ने बड़े साफ तौर पे बोल दिया है, अब की बार निर्णायक युद्ध होगा, और मैं कट देने में विश्वास नहीं रखता, मैं सीधी करने में विश्वास नहीं रखता, मैं पूंछ ही काट देता हूँ। और इसकी जो स्टेटमेंट है मोदी जी की, उसके साथ अगर आप हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनकी बात सुने कि इस इस बार कुछ भी हुआ भारत के खिलाफ, you will have to lose something of yours. मतलब कि बात तो वो पूंछ की कर रहे थे कि आप अपनी पूंछ आपकी कट जाएगी, लेकिन वो कौन-सा पार्ट है जिसको वो लूज़ करने की बात करते थे, ये पाकिस्तान अच्छी तरह समझता है।
सीधी कर हुँ। और ये भी तो स्ट्रैटेजी होती है ना सर, जैसे आप बता रहे हैं कि अ, उनके फ़ॉल्ट लाइन्स क्या हैं, उनके वीक पॉइंट्स क्या हैं, उनको एक्टिवेट किया जाए। ये सब कुछ 2014 से पहले किया गया होता तो ये नौबत ही ना आती। वो आपको लगातार पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के मसले पर यूएन में घेर रहा है, कितनी तरह की स्टेटमेंट्स वहाँ से आती थी, लेकिन यहाँ के जो सियासतदान थे, यहाँ के जो नेता थे, जो उस वक़्त की सरकार थी, वो उनकी वीक पॉइंट्स को उठाते ही नहीं थे यूएन में। अगर वो आप पर हमला करे तो आप भी तो आक्रामक होइए, आप डिफेंसिव हैं जी, उनको बोलिए हम पर हमला ना करें। लेकिन अब हालात बदल गए हैं, तो यही तो डिप्लोमेसी है कि आपने जो काम आप लड़ाई करके भी कर सकते थे सरेआम, लेकिन आपने कितने डिप्लोमेटिक तरीके से, कूटनीतिक तरीके से पाकिस्तान आर्मी को, आईएसआई को वहाँ खड़ा कर दिया है कि एफएटीएफ में अपनी पोज़ीशन साफ करने के लिए उन्हें ये सब कुछ खुद ही करना पड़ रहा है। और ये हमारी भलाई कर रहा है अपने हाथों से।
देखिए
और शायद इसी बात से ट्रूडो मल डरा बैठा है।
देखिए कुछ देखिए कोई भी काम करना हो, उसके लिए आपको दो चीज़ें बड़ी स्ट्रॉन्ग चाहिए।
हुँ।
एक है आपकी बैकबोन और दूसरा है आपके गुर्दे। ये दो चीज़ें मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको करने की ज़रूरत पड़ती है।
हुँ। हुँ।
मनमोहन सिंह की बैक कौन थी? सोनिया गांधी, ये कांग्रेस की पार्टी। ये तो सारा टाइम एक ही काम में लगे हुए थे कि कैसे हमने घोटाले करने हैं और अपनी जेबें भरनी है। इन्होंने 10 साल जो काला काम किया इस देश के लिए, वो हम सब जानते हैं। अगर मैं लिस्ट दिखाऊं आपको 2004 से लेके 14 तक जितने आतंकी हमले हुए हैं, एक पूरी ग्रंथ बन जाती है।
हुँ।
और वो ग्रंथ भरने के बाद भी अभी कुछ और डेट्स थी जहां पर हमारे यहाँ पे गोलियां चली और सब कुछ हुआ। क्या कांग्रेस ने एक बार भी जवाब दिया पाकिस्तान को? नहीं। ये उनको प्रूफ देते रहे कि ये देखिए जी प्रूफ।
नहीं।
वो कहते थे हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, और उनकी इन्वेस्टिगेशन आज भी पूरी नहीं हुई है 20 साल के बाद। और 2008 का वो टाइम 26/11 का,
आज आज 26/11 ही तो है।
वो हम भूल नहीं सकते, वो हम भूल नहीं सकते कि कैसे दिग्विजय सिंह, सोनिया गांधी, ये सारे लोग इन्वॉल्व थे उसको कराने में।
जब मैं और आप बात
और उसके बाद इनका नैरेटिव था, अभी तो चीज हुई नहीं थी, इन्होंने किताब भी छाप दी थी 26/11 के ऊपर कि कैसे हिंदू आतंकवाद ने इस चीज को बढ़ाने की कोशिश करी है।
बिल्कुल।
इन्होंने बोला कि भाई हिंदू जो है वो भी आतंकी है, जिस तरह के आप बोलते हो कि मुसलमान और आतंकी है। इन्होंने किताबें पहले ही छाप दी। ये तो भला हो कि वो कसाब पकड़ा गया, उसकी असलियत बाहर आ गई।
तुकाराम ओंबले जो है, श्री तुकाराम ओंबले।
तुकाराम ओंबले यस, तुकाराम जी का हम ऋण वो पूरा नहीं कर सकते, जिसके कारण आज आरएसएस भी बची हुई है, हिंदू भी बचा हुआ है और हमें आतंकी डिक्लेयर नहीं कराया गया।
अभी
ये देखिए, ये सनातन की धरती है, इसी को बोलते हैं ऊपर से कोई कोई शक्ति आती है हमें बचाने के लिए, और यही शक्तियां हैं जो हमें 1000 साल से कांग्रेस जैसे घटिया पार्टी से हमें बचाती आई है। तो हम, हमें लगता है कि तुकाराम ने ये काम किया है, कोई ना कोई जो हम जो हिडन पीछे सनातन की पावर है उसको शायद हम कहीं कहीं ना कहीं भूल जाते हैं। लेकिन हिंदुओं की जो प्रॉब्लम है, मैंने आज वीडियो बनाया इसके ऊपर कि क्या कोई भी हिंदू या कोई मंत्री या बीजेपी का भी क्या कभी तुकाराम के घर में जाके देखा कि भाई उनकी कुर्बानी के बाद उनके फैमिली वालों के साथ क्या हुआ? क्या किसी हिंदुओं की किसी ऑर्गेनाइजेशन ने इकट्ठे होकर उनको साथ दिया, उनको सर्च किया? मैंने आज अपील किया है, मैं आपके माध्यम से भी ये अपील करना चाहता हूं कि प्लीज कोई भी मुंबई में रहते हैं, जो ये हमारे अनसंग हीरोज हैं, जिन्हें शायद कोई भी कभी भी कोई सम्मानित नहीं करेगा। भाई आपने मरने के बाद एक मेडल दे दिया, इज दैट इनफ? उसकी फैमिली का क्या हुआ? क्या मुंबई के लोग इस मुहिम में हमारी हेल्प कर सकते हैं? You please go search them, आपको कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इन हीरोज को सपोर्ट करना शुरू करें और हम लोग जो देश से बाहर बैठे हैं, देश के अंदर भी जो लोग हैं, हम सारे मिलकर इन फैमिलीज को सपोर्ट करें। उन्हें ये नहीं मैं कहता हूँ कि सिर्फ फाइनेंशियल सपोर्ट होती है, उनको ये भी एहसास दिलाना कि भी आपकी कुर्बानी हम नहीं भूले हैं, ये भी बहुत बड़ा काम होता है।
हम्म।
तो प्लीज जाइए, उनके साथ वीडियोस बनाइए, उनके उनको हौसला दीजिए, और अगर उनको फाइनेंशियल हेल्प भी चाहिए तो we all are ready to come together and help them also. In heroes को, they should not be forgotten heroes, they should be तो दिल में रहने चाहिए हमारे साथ। भाई 26/11 को ही हमें तुकाराम जी की याद क्यों आती है? He should be remembered every day, and the way to remember is to support them on a daily basis.
बिल्कुल।
So मैं अपील दोबारा करता हूं कि प्लीज जो भी बॉम्बे में या कोई भी उधर के साइड पे हैं, जाइए, ढूंढिए और start supporting, and I will be part of that support in any way you want to be.
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि आप याद कीजिए कसाब के हाथ में तो कलावा बंधा हुआ था, उनके जो आई कार्ड थे वो बेंगलुरु के एड्रेस पर हिंदू नामों से थे, और अगर वो कसाब को तुकाराम ओंबले जी ने पकड़ा नहीं होता अपनी जान की बाजी लगाकर, तो ये नैरेटिव सेट हो जाता कि ये जो 10 लड़के आए थे ये सब हिंदू थे, ये भी हिंदू उग्रवाद का एक रंग है, भगवा आतंकवाद की थ्योरी तो दिग्विजय सिंह दे ही चुके थे, किताब तो छपी गई थी, हाँ, तो फिर तो वो सच हो जाती ना। और फिर देखिए हम लोग इस उसमें जीते, लेकिन उन्होंने हमें उस तोहमत से बचा लिया, तुकाराम ओंबले जी ने कसाब को जिंदा पकड़ के। और उसके बाद देखिए क्या से क्या हो गया, और इतने साल गुजर जाने के बाद भी, मतलब 2008 में अगर ये हुआ था तो उसके बाद आप देखिए कि कांग्रेस की सरकार ने क्या किया, कुछ नहीं किया, चुप बैठे रहे क्योंकि उन्हें वोट बैंक की राजनीति करनी थी। और अब 2014 के बाद जो हमारी सरकार आई है वो वोट बैंक की राजनीति नहीं करती, उसके लिए राष्ट्र सर्वोपरि है।
उनके लिए अपने देश की सीमाएं सुरक्षित होना ज्यादा जरूरी है, उसके बाद बाकी बातें हैं। यही फर्क है। और मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान के साथ जो कुछ हो रहा है सुमित जी, वो ट्रूडोमल देख रहा है, उसे समझ में आ रहा है कि पाकिस्तान की जब ऐसी तैसी हुई, पाकिस्तान को चारों तरफ से घेरा गया, आर्थिक तौर पर उसको बिल्कुल अलग थलग कर दिया भारत ने, तो उनको लग रहा है कहीं हमारा भी ये हाल ना हो जाए। शायद इसीलिए अब उनको लग रहा है कि हम लोग अब पन्नू या भारत के आगे घुटने टेक दें या भारत के आगे वो समझौते की बात कर रहे हैं कि वीजा दे दीजिए। अब तो रुख नरम हो गया है ना ट्रूडो का, इसी वजह से।
देखिए, रुख नरम मोदी जी कर दे, ये हो नहीं सकता। जब तक कि हमें वो चीज़ नहीं मिलेगी या उस चीज़ की गारंटी नहीं मिल जाती कि भाई जो हम आपको लिस्ट दे रहे हैं ये एक एक करके खत्म होने चाहिए।
हम्म।
ट्रूडो को वो काम करना पड़ेगा अगर उसको अपनी कंट्री बचानी है या अपनी इज्जत बचानी है। मोदी जी ऐसे छोड़ दे, पॉसिबल ही नहीं है। और हमने उनको भी जलील करने के लिए कोई भी ऐसे कदम नहीं छोड़े जो यूज करने चाहिए थे इन अ डिप्लोमेटिक वे। भाई आप यूनाइटेड नेशंस में जाकर देखिए, जयशंकर जी ने जैसी जैसी स्टेटमेंट्स दी हैं CANADA के लिए, उग्रवादियों के लिए, संरक्षण के लिए, ये ट्रूडो भी सुन रहा है कि भाई ये तो हट ही नहीं रहे हैं।
हम्म।
और वहां पर जाके जयशंकर जी ने क्या बोला, भाई आपने एलिगेशन लगाया हमारे ऊपर, प्रूफ तो दीजिए। और वो प्रूफ की बात बोलते हैं ठोक कर कि प्लीज गिव अस प्रूफ।
बिल्कुल।
और ट्रूडो पिछले तीन महीनों से यही बोल रहा है, हमारे पास प्रूफ है।
हम्म।
भाई अगर प्रूफ है, तुम्हारी जग हसाई हो रही है, तो देते क्यों नहीं भाई?
तो दे दो।
और हम ठोक के बोल रहे हैं प्रूफ दीजिए, अगर प्रूफ नहीं है तो माफी मांगिए।
हम्म।
तो हमने उसको एक ऐसे बंद गली में खड़ा कर दिया जहां वो अपनी नाक बचाने के लिए माफी मांग नहीं सकता, प्रूफ है नहीं, जाए तो जाए कहां। अब उसको कोई ना कोई एक्शन तो लेना पड़ेगा, नहीं तो हम भी इस टेम्परेचर को ठंडा नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म।
हमने भी टेम्परेचर को गर्म के ऊपर और गर्म कर दिया, हम आंच को भी तेज करते जा रहे हैं। तो मोदी जी के पास एक तो वो सिलेंडर भी वो वाला है ना कि जो जो एक होता है उनके हलवाई के पास, जितनी मर्जी आंच बढ़ाते जाओ, तो इन्होंने आंच आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा रहे हैं और वो वहां पर जैसे ग, ग, गरम तते, हाँ वो तवे के ऊपर बैठाया हुआ है उसको और वो उछल रहा है उसके ऊपर पॉपकॉर्न की तरह।
हम्म। लग रहा है।
तो ये होता रहेगा, ट्रूडो को छोड़ दे, ये मोदी जी के संस्कार नहीं है।
और फिर आप याद करो कि सुक्खा जब मारा गया था वहां पे CANADA में, तो भी तो लॉरेंस bishnoi गैंग
मैडम सूखा कभी सुख सूखा मारा नहीं गया था, उस सूखा को गीला किया गया था।
अच्छा चलो मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ। सुखा को जो गीला किया था वो तो लॉरेंस bishnoi गैंग ने किया था। याद कीजिए उन्हीं का नाम आया था उस वक्त, तब भारत ने साफ भी किया था कि वो तो जेल के अंदर है, भाई हमने क्या किया। अब अगर gippy grewal के घर पे भी हमला हो रहा है, गोलियां चल रही, तो ट्रूडो क्या करेगा? वो तो अपने नागरिकों को बचा ही नहीं पा रहा है।
वो अपने आप को बचाने में लगा हुआ है। जैसे पन्नू अपने आप को बचाने में लगा है, वैसे ही ट्रूडो भी लगा हुआ है कि पता लगे ये अननोन मैन मेरे ही गले में पड़ गए।
हम्म।
तो Trudeau, he knows he is also on the target of not only India, of lot of other countries. आपको क्या लगता है कि क्या सिर्फ वो जो भारत के खिलाफ आतंकवाद फैलाने वाले लोग हैं उन्हीं को आरक्षण दे रहा है? उसने तो हमास को भी आरक्षण दिया हुआ है।
हम्म।
And for your kind information, Mossad is a bigger, better, stronger organisation than raw.
हम्म। हम्म।
तो उसने पंगा सबके साथ लिया हुआ है, सारे कंट्रीज के जितने भी फॉल्ट लाइंस हैं, टेररिस्ट हैं, उन सबको उसने आरक्षण दिया हुआ है CANADA के अंदर। तो Trudeau is not only on the target of India but lot of other countries.
तो चलिए, ट्रूडो का रुख तो नरम हो रहा है, लेकिन भारत का रुख तो लगातार गर्म हो रहा है और भारत नजर बनाए हुए है पूरे घटनाक्रम पर। और जिस तरह की बयानबाजी हमारे विदेश मंत्री करते हैं उससे भी ट्रूडो को डर लग रहा है कि वो, क्योंकि नौबत वहां तक पहुंच गई है कि अब वो चारों तरफ से घिर रहा है और भारत जब किसी पर आंख टेढ़ी कर लेता है तो फिर उसको ठिकाने लगाकर ही दम लेती है हमारी आज की सरकार जो है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है ट्रूडो का और gippy grewal का क्या होता है। उनको तो भाई जान से मदद मांगनी पड़ेगी, ये कहा भी गया है जो चिट्ठी लिखी गई है लॉरेंस bishnoi गैंग की तरफ से। लेकिन तमाम घटनाक्रम पर आपने जो विस्तार से जानकारी मेरे दर्शकों को दी सुमित जी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम।
Vande Mataram.